कि हवालो एवरई वेल्कंट वैलकम टो The Smart Oakland for smart answers ईंसर ऐसकी इस वीडियो में हमलों बात करने वाले इमस की तरफ से जो maltogate करने तर्फ से जो dépुआ करने वाले हैं अगर आप यह जोब है आप इंडिया किसी भी स्टेट में रहते हो आप इसमें अप्लाइट कर सकते हो लास्टेट जो इसकी रखी गई हो रखी है 12 मार्श 2020 जो चलिए देखते हैं इसकी डीटेल नोडिफिकेशन क्या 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 आपको और डेटल दिये क्या अप्लिफिकेशन तो चैनल रेक्रूट में आई है इसमें पी-इच डी वाले भी अप्लाइग कर सकते हैं अधूट कर लें अगर आपने पी-इच डी कर रखाया है अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप नोडिफिकेशन को डाउनट करके डीटेल में आप जाके चेक कर सकते हो तो शली यहा पर हम लोग बात करते हैं कौन को सी पोस्ट तो यहां पर प्रोग्रामर की विकेंसी है जिसमें की लेवल सेवन के एकौडिंग आपको सैलरी मिलेगी इसमें इसेंशिल आपको दिया गया है वी बीटेग अगर अपने कंप्यूटर साइंस से बीटेग कर रखा है कंप्यूटर मुलन होआब राद करां है वालों के लिए आपको सैलरी से यहां पडाय कर प्रॉड प्रोग्रप कर सकती है यह आपको इसमें प्रोगार में हुए क्लभु फारों कर सकते हैं टेखे शैक्वर्ण एकेशें के लिए इसके बाद आपको सेलरी मिलेगी, यहां पर जो इसेंशनल मांगा है, वो मांगा है 3-year डिप्लोमा, 3-year डिप्लोमा in civil engineering, तो अगर आपने civil engineering कर रखा है, तो आप इसमें apply कर सकते हो, यहां पर desirable में भी, यहां पर आपको दिया experience in civil engineering work, तो अगर आपके पास, यहां पर experience है, त अगर आपके पास experience है, तो भी आप इसके लिए apply कर सकते हो, अगर आपके पास experience नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, क्योंकि यहां पर जो experience है, वो desirable में आपको दिया गया, उसके बाद यहां पर बात कर ले, तो अगर आपने higher education कर रखा है, या या अगर आपने B.E.B. आपके पास experience है, तो आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी आप इसमें apply कर सकते हो, नहीं है, तो भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने हाई एजुकेशन का रखा है भी बीटिक कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो लेवल सिक्स के कोड़िए आपको सैलरी मिलीगी अच्छी कासी आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी यहां पर 30 साल रखी गई है जो पोस्ट जुनियर इंजिनियर यहां पर एर कंडिशन और रखाटर के लिए है तो लेवल सिक्स के कोड़िए आपको इसमें सैलरी मिलीगी यह मैकेनिकल वालों के लिए अगर आपने थरी अप्लाई कर सकते हो यहां पर डिजारेबल में एक्स्पिरियंस मांग गया है एर कंडिशनि करक्ते हैं अपने कर न यहीं है तो भी आप इसमें कर सकते हो उसके बाद यहां पर इस पोश्ट के लिए अगर B के लिए वेकंस के लिए कना सिंटा है वह इसमें अपलाई कर रेगे में 14 अब्सक्रीब अप्लिकेशन फी क्या रहने वाली है और डीटेल्स क्या क्या आपको इसमें दिये गए हैं तो यहां पर अगर अप्लिकेशन फी की बात कर लें तो सबसे पहरे देखे तो जर्णल ओविसी के इंडिट वालों के लिए 15 रुपे रखे गई है एप्लिकेशन फी इसके बाद ए एज रेलक्स़शन चेक कर सकते हैं किस कैटरल वालों के लिए कितनी कितनी एज रेलक्सषइन दी गई ire incident दी गई है अब देखती हैं आपको अप्लाई इस वेबसाइट पर जाके आपको अपलाई करना है यहां पे देखते हैं कि क्या इसकी सेलेक्सिन प्रोसेस रहने वाई है तो आपको इहां पर सेलेक्शन प्रोसेस देहागे है यहां पर कुछ पोस्ट के इसा है कि आप देख सकते हैं ग्रूप A वालों के लिए जिलों ने PhD करका उनका कैसा सेलेक्शन होगा जिन लोगों ने यहां पर कुछ पोस्ट के लिए यहां पर आपका स्किल टेस्ट भी लिया जाएगा तो आप अपना चेक कर सकते हो इसमें तो यह थी ऑफिशन नोटिफिकीशन जो की आई थी आप लोगो के लिए यह नोटिफिकेशन आउट की गई थी तो आप लोगो को यह वीडियो आई है तो लाइक कर दिजिए अभी तक आपने हमाया चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेजगा और लाइकन को प्रेस कर लेजगा यह से लेटेस्ट पाने के लिए इतना हुसा कि इस वीडियो को अपने श्रीक से शेयर कीजिए जो लो इस वीडियो को जो शेयर कीजिएगा मिलते हुमें नेक्स वीडियो में बाई बाई